गाइस welcome back, मैं हूं और आज की हम बात करने वाले हैं Timetable से रिलेटेड। आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं मेरे पास कि जी भैया Timetable से रिलेटेड हमें चीज़ें समझ नहीं आ रही, हम Timetable तो बना रहे हैं पर वो Timetable हमारा फॉलो नहीं हो रहा है। कभी ऐसा भी होता है हमारे साथ कि हम सोचते हैं कि आज हमें ये वाला टास्क कंप्लीट करना है, आज हमें ये वाला वर्क कंप्लीट करना है, but end of the day हमारा कुछ कंप्लीट नहीं होता है। जब हम सोने जाते हैं रात को, जब बेड पर लेटते हैं और जब सोने वाले होते हैं तो एकदम से हमें याद आता है अरे आज तो ये वाला भी हमें टास्क कंप्लीट करना था, कल स्कूल में ये होगा, कल स्कूल में कॉपी चेकिंग होगी, हमारी तो कॉपी कंप्लीट नहीं है। तो एंड ऑफ द डे हमारे जो सारे टास्क हैं वो पेंडिंग में रह जाते हैं, पेंडिंग स्टेट में रह जाते हैं। यही चीज़ हमारे पास काफ़ी ज़्यादा आप सभी के रहते हैं कि जी भैया एक इफेक्टिव Timetable कैसे हो, ठीक है, क्या Timetable में क्या क्या चीज़ें प्रोडक्टिविटी वाली क्या क्या चीज़ें हमें यूज़ करनी चाहिए, क्योंकि जब हम Timetable बनाते हैं वो फॉलो नहीं होता है। तो आज मैं आपको इस तरीके का थोड़ा सा Timetable का आइडिया देने वाला हूँ, कैसे आप एक इफेक्टिव Timetable बना सकते हैं जिससे आपका वो फॉलो भी हो जाए और आपके एंड ऑफ द डे सारे टास्क आपके कंप्लीट भी हो जाए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस काफ़ी बच्चे जो है ना वो Timetable को ऐसा समझते हैं कि जी Timetable अगर हमने बना लिया तो हम स्लॉट रखेंगे, ठीक है। कभी कभी क्या होता है जब आप Timetable बनाते हो ना तो आप काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट में आ जाते हो, ठीक है। आप सारे टास्क ऐसे प्रायोरिटी में लिखते हो कि जी पाँच मिनट में, मतलब आप एक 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 मिनट का भी पूरा बिल्कुल अच्छे से लेकर चलते हो, बट जब उस Timetable को फॉलो करने की बात आती है तब वो सारा एक्साइटमेंट डाउन हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यार कि Timetable आपका किस तरीके से होना चाहिए। देखो तो सबसे पहले बात करते हैं, जब मैं स्कूल टाइम में था तो मैं जो Timetable बनाता था, हालांकि मेरे भी Timetable फॉलो नहीं होते थे, बट कुछ ऐसे ट्रिक्स थी जो मैंने अप्लाई करी और फिर मेरे Timetable अच्छे से फॉलो होने लगे, वो सारी चीज़ें प्रोडक्टिविटी होने लगी। तो आ, हम क्या करते थे पहले, हम जो Timetable बनाते थे वो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, मंडे में हमें ये इस स्लॉट से इस स्लॉट के बीच में ये वाला सब्जेक्ट पढ़ना है, इस स्लॉट से इस स्लॉट के बीच में हमें रिवीजन करना है, इस स्लॉट से इस स्लॉट के बीच में हमें होमवर्क कर लेना है, ओके। तो ये सारी चीज़ हम उस टाइम पे करते थे। बट अब क्या यार, ज़रूरी नहीं है कि हर इंडिविजुअल का जो Timetable हो वो सेम हो, ठीक है। काफ़ी बच्चे Timetable को कॉपी भी करना शुरू कर देते हैं टॉपर्स के साथ, ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो जो आपको Timetable बनाना ना, वो आपको वीकली Timetable हो तो वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होगा, या फिर थ्री डेज़ का जो Timetable हो वो बेस्ट होगा। देखो मैं आपको बताता हूँ कैसे। आप क्या करो, वीकली Timetable हो पर उसमें डेडलाइन हो। कैसे कि आपको वीक में जो है वो आपको चार चैप्टर कंप्लीट करना है, वीक में आपको छः चैप्टर कंप्लीट करना है, या आप अपने अनुसार अपनी प्रायोरिटी देखो कि आपके जो एग्जाम्स हैं वो कितने ज़्यादा पास हैं, ठीक है, या आपके जो अगले महीने आपकी यूटी है, यूटी में कितने कितने सब्जेक्ट आ रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्रायोरिटी सेट करो, ठीक है। तो सपोज करो कि अगर आपको वीक में पाँच चैप्टर कंप्लीट करना है, ठीक है, तो ये देखो कि Monday to Saturday, Monday to Saturday, Saturday night में आपके वो सारे चैप्टर कंप्लीट होने चाहिए। ये डेडलाइन आपको बिल्कुल श्योरिटी से लेकर चलनी है, ठीक है। ये नहीं कि वो चैप्टर कभी भी करो, वो आपके पास खुली छूट है, ठीक है, वो चैप्टर कभी कर सकते हो, but chapter end of the day या एंड ऑफ द वीक वो आपके कंप्लीट होने चाहिए, ठीक है। ये बोलते हैं डेडलाइन Timetable, जिसमें आपने एक डेडलाइन दे दी वो आपका फॉलो हो जाएगा। मंथली डेडलाइन Timetable भी होते हैं। मंथली कैसे, आप मंथ के एंड पर आपको कि जी हमें हर आ, हर सब्जेक्ट में हमारा सिक्सटी सिक्सटी परसेंट कम, सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पर आप जो है वो मंथली Timetable इस तरीके से फॉलो कर सकते हो। ये मैं किस लिए आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसा काफ़ी बार होता है कि मंडे ट्यूसडे, मंडे में आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम मिला है, पर ट्यूसडे में ऐसा कुछ काम आ गया कि आप फॉलो नहीं कर पाए। सपोज करो कि ट्यूसडे में आपके किसी फ्रेंड का बर्थडे हो गया, ठीक है, तो आपको दो तीन घंटे आपको बर्थडे में लग गए, ठीक है। सपोज करो आपको तुरंत एक इमरजेंसी आ गई, बाजार जाना पड़ा सामान लेने, या घर में किसी की मेडिकल इमरजेंसी आ गई, तो वहाँ पे जरूरी नहीं कि वो आपका Timetable उस दिन के लिए फॉलो होगा, इसलिए मैं आपको वीकली Timetable दे रहा हूँ, ठीक है, जिसमें आप वीक में चार चैप्टर कंप्लीट करना, वो आप कभी भी करो, चाहे सारे मंडे में कर लो, ठीक है, चाहे सारे आप वेडनेसडे में कर लो, ठीक है, वो इट्स डिपेंड अपॉन यू. पर एक वीकली डेडलाइन या एक डे डेडलाइन भी हो सकती है कि आपको दिन में एक चैप्टर कंप्लीट करना है, एक चैप्टर में से आपको चार टॉपिक करना है, वो चार टॉपिक आप ऐसे भी कर सकते हो, थोड़ा ब्रेक ले लेके भी कर सकते हो, या एक साथ ही बैठ कर आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। ठीक है गाइस, नेक्स्ट बात यह है कि Timetable बनाने से पहले अपना एक बार सिलेबस एनालाइज करो। आप class nine tenth eleven twelfth किसी भी क्लास में हो, ये वाली वीडियो जो है वो आप सभी के लिए है जो बच्चे नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में है। तो आप जो अपना Timetable बना रहे हो उस Timetable को बनाने से पहले अपना एक बार सिलेबस एनालाइज करो कि आपका कितना सिलेबस आ रहा है। सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर आप उस Timetable को बनाओगे तो वहाँ पर आपको एक इफेक्टिव वे आपको मिलेगा, जिससे आप अपनी सारी, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सिलेबस की बाहर वाली चीज़ें पढ़ लेते हैं, वैसे ख़राब नहीं है सिलेबस की बाहर वाली चीज़ें पढ़ना, उससे आपको एक्स्ट्रा नॉलेज मिलेगी। बट अगर आप अपने स्कूल एग्जाम्स के लिए पढ़ रहे हो, थोड़ा सा समय कम है, तो आप टू द पॉइंट चीज़ें जितनी आपकी सिलेबस में आ रही हो उनको एनालाइज करो। उनको एनालाइज करने के बाद हर एक सब्जेक्ट का आप अपना अच्छे से Timetable बना सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, अपने Timetable के अंदर डिफिकल्ट चैप्टर जरूर रखना, ठीक है। काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, सबसे पहले ईजी ईजी चैप्टर पर ध्यान रखते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, आप अगर आपका साल स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, आपका अगर आपका सेशन स्टार्ट हो रहा है, तो आप शुरू में डिफिकल्ट चैप्टर करना स्टार्ट करो, क्योंकि जब एग्जाम काफ़ी ज़्यादा पास होता है तो हम डिफिकल्ट चैप्टर पढ़ नहीं पाते हैं, क्योंकि इतना टाइम होता ही नहीं उस टाइम, ठीक है। तो हमें क्या करना है, शुरुआत है दो घंटे डेली हमें आ, कोशिश करो कि दो तो हो या डेढ़ घंटा हो सकता है, आप अपने डिफिकल्ट चैप्टर पर जोड़ दो। क्योंकि अगर मैं मैथ्स की बात करूँ तो मैथ्स में जैसे ट्रिग्नोमेट्री हो गया, ये चैप्टर काफ़ी बच्चों को डिफिकल्ट लगता है, तो ऐसे ऐसे चैप्टर आप सोशल भी ले सकते हो, आप साइंस भी ले सकते हो, तो ऐसे ऐसे चैप्टर सेलेक्ट करके उनको थोड़ी सी ज़्यादा प्रायोरिटी दो शुरुआत में अपने Timetable में। डिफिकल्ट चैप्टर आप अगर कर लेते हो तो आसान भी हो जाएंगे, तो इससे आपके जो मार्क्स की जो स्कोरिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी और आप एक अच्छा खासा स्कोर अपने एग्जाम में कर पाओगे। ओके गाइस, नेक्स्ट बात यह है, रिवीजन का एक दिन जरूर रखें। काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, पढ़ने पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं बट रिवीजन नहीं कर पाते। आ, हमने एक चैप्टर पढ़ लिया है, अब हम उस चैप्टर को पढ़ते हैं, हम दूसरे चैप्टर पर जंप हो जाते हैं, ठीक है। एंड ऑफ द वीक जब हमने सारे चैप्टर कंप्लीट कर लिए, हमें उनका एक डे रिवीजन का जरूर रखना चाहिए। और कोशिश ये करो कि यार संडे का दिन जो वो रिवीजन क्या हो, ठीक है। बाकी बच्चे होंगे कि भैया संडे के दिन एक दिन तो हमें थोड़ा सा मज़े करना है, हाँ बिल्कुल मज़े कर सकते हो, क्योंकि पढ़ाई के साथ साथ ठीक है फ़न भी होना चाहिए, थोड़ा सा आउटडोर गेम्स, इंडोर गेम्स, ठीक है। इंडोर गेम्स तो रहने ही देना, ठीक है। आउटडोर गेम थोड़ा खेलोगे तो आपकी जो ब्रेन की भी जो कैपेसिटी है वो भी अच्छी हो, हो जाती है जब आप आउटडोर गेम्स खेलते हो, फिजिकल एक्टिविटी करते हो। तो एक दिन आपका जरूर ऐसा होगा जिसमें आप थोड़ा सा फन करोगे, प्लस उस दिन आपको रिवीजन करना है, दो घंटा आप रिवीजन दे सकते हो, ठीक है, एक से दो घंटा आप रिवीजन दोगे, क्योंकि रिवीजन is the key. अगर आप रिवीजन अच्छे से कर लेते हो, जितने चैप्टर आपने करे हैं और जितने भी आप चैप्टर करने वाले हो उसका थोड़ा सा आइडिया लग जाता है, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि एक चैप्टर दूसरे चैप्टर से कनेक्ट होता है। अगर हमें प्रीवियस चैप्टर अच्छे से आता होगा तो हम आने वाले चैप्टर भी अच्छे से कर पाएंगे, तो इसलिए रिवीजन शुड बी there. जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट होगा स्टे पॉजिटिव, ठीक है। आपको हमेशा पॉजिटिव रहना जब आप Timetable बना रहे हो, जब आप रिवीजन कर रहे हो, जब आप अपने बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हो, आप नाइन्थ हो, टेंथ हो, इलेवंथ हो, ट्वेल्थ हो, कोई भी मतलब सपोज करो कि आपका अगर हाफ ईयरली ख़राब चला गया है तो काफ़ी बच्चे उसके चक्कर में, ठीक है, आगे आना है एग्जाम भी ख़राब कर दे, तो पॉजिटिव रहना ज़रूरी है। Timetable अगर दो दिन फॉलो नहीं हो रहा, तीन दिन फॉलो नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, थोड़ा सा टाइम दो खुद को कि आप वो चीज़ें फॉलो कर पाओ, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है यार Timetable जो है वो फॉलो नहीं हो पाता है, क्योंकि आप दूसरों की देखा देखी पे Timetable बना लेते हो। तो Timetable अपने अनुसार बनाओ, हर इंडिविजुअल डिफरेंट होता है, हर इंडिविजुअल का Timetable, हर इंडिविजुअल का जो डेली का रूटीन होता है वो डिफरेंट होता है। सो होपफुली आप चीज़ें समझ रहे होंगे और ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। अगर आप एक अच्छा Timetable बना रहे हो तो कुछ पॉइंट्स, ये वाले पॉइंट्स आपको दिमाग में आप रखोगे तो डे-, तो डेफिनेटली आपका सारे, ठीक है, अच्छा Timetable बनने वाला और आप डेफिनेटली फॉलो करने वाले हो। सो यार Timetable इतनी बड़ी चीज़ है, काफ़ी ने Timetable यार Timetable फॉलो नहीं हो रहा है, Timetable कैसा बना है क्या नहीं, अपने अनुसार बनाओ। सुबह पढ़ना अच्छा लगता है सुबह पढ़ो, ठीक है। काफ़ी बच्चों को शाम में पढ़ना अच्छा लगता है, शाम में आप पढ़ सकते हैं, पर डिपेंडिंग अपॉन, पर ये नहीं कि हाँ हम Timetable अपने अनुसार बोल दिया कि जी अब तो ठीक है पढ़ाई को हम एक दो ही एक घंटा ही देंगे, बाकी हम खेलेंगे नहीं। हो सकता है कि आपका स्कूल भी आ रहे हैं, ठीक है, स्कूल के दौरान भी हो सकता है, पर उस दौरान भी जो आप अपना Timetable बनाए थोड़ी सी प्रायोरिटी रखें, स्कूल ने जो चीज़ कर दी है, जिसको ने जो चीज़ पढ़ ली है, ठीक है, उसका आप घर आकर जरूरी रिवीजन करें। अगर वो दोबारा से नहीं पढ़ना कोई बात नहीं, पर रिवीजन के लिए आप आराम से, ठीक है, अपना हंड्रेड परसेंट हमें देना है और वीकली हमें डेडलाइन बनाकर चलनी है, पॉजिटिव रहना है, ब्रेक ले लेकर पढ़ना। अगर आप दो घंटे लगातार पढ़ रहे हो तो उसके बीच में आधे से मतलब थर्टी से फोर्टी फाइव मिनट का हमारा ब्रेक होना चाहिए डेफिनेटली। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो एक बार लाइक करें और ऐसे रिलेटेड अगर आपको वीडियोस चाहिए तो एक बार कमेंट करें। जल्द आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye, take care, good bye, bye bye, see you in the next video, bye.